So Nothing phone one and Vivo V twenty seven का कंपैरिजन करेंगे। सबसे पहले अपन कैमरा के बारे में बात करेंगे। एंड Vivo V27 में ना फ्रंट कैमरा जो है 50 मेगापिक्सल का आई ऑटो फोकस कैमरा दे दिया है, जो कि 4K वीडियो रिकॉर्डिंग भी कर सकता है। बाकी सारी चीज़ें भी अच्छी देखने के लिए मिलती है, इसलिए कंफ्यूजन हो रहा है compare to Nothing phone one. And Nothing phone one के लिए कोई एक्सेसरीज चाहते हैं तो link is in the description. And start करते हैं, आप लाइक कर सकते हैं एंड कमेंट करोगे तो हार्ट मिलेगा, सब्सक्राइब कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। चलो स्टार्ट करते हैं। सो, मैं अगर कैमरा स्पेक्स की बात करूँ तो दोनों का जो रियर कैमरा है, मेन जो सेंसर है रियर में ना, वो सेम है। सोनी का I M X seven six six with O I S देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर एक 50 मेगापिक्सल का सेंसर तो डाला है नथिंग ने, बट वो एक्चुअल में काम नहीं करता है यार, वो 8 मेगापिक्सल जैसा ही काम करता है। यहाँ पर भी 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड मिल जाता है, 2 मेगापिक्सल का बेकार का। एंड फ्रंट में यहाँ पर 16 मेगापिक्सल का सोनी का I M X four seven one मिल जाता है। एंड यहाँ पर 50 मेगापिक्सल का कौन सा सेंसर नहीं पता है भाई, बट 50 मेगापिक्सल का आई ऑटो फोकस कैमरा डाला है, जो कि 4K वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकता है। एंड ये 4K वीडियो रिकॉर्डिंग फ्रंट में नहीं कर सकता है। सो अगर रियर कैमरा इमेजेस की बात करोगे, दोनों में ब्रॉड डे लाइट कंडीशन में दोनों ही बहुत बढ़िया क्लिक कर रहे थे, दोनों में सेम सेंसर मिल जाता है विद OIS। अगर आपको थोड़ा सा ओवर सैचुरेटेड लग रहा है वीवो वाला सैंपल, तो आपको पता होगा यहाँ पर एक नेचुरल मोड मिल जाता है जिसमें थोड़ा सा म्यूटेड कलर आएंगे, तो उसे ऑन कर सकते हो। एंड जो ए आई सीन रिकॉग्निशन है उसे भी बंद करके ले सकते हैं। एंड बहुत सारे जो है फिल्टर्स वगैरह वीवो में जो है एक्स्ट्रा मिल जाते हैं कंपेयर टू नथिंग, बट दोनों ही बहुत बढ़िया क्लिक कर रहे थे। अगर नेट पिक करने की बात करोगे एंड एक चूज करने की बात करोगे तो ब्रॉड डे लाइट में बहुत बहुत हार्ड सनलाइट था इस बार। एंड जो है पेटल्स में कभी कभी जो है डिटेलिंग लूज कर रहा था नथिंग वाला, एंड ओवर एक्सपोज कर रहा था। पेटल में देखो ओवर एक्सपोज किया है लाइट को, एंड वीवो वाला वहीं पर जो है अच्छा जो है लाइट को मैनेज कर रहा था हर बार। तो यहाँ पर ज्यादा कंसिस्टेंट मुझे लगा वीवो वाला सैंपल, बट दोनों ही अच्छा क्लिक कर रहे हैं। जो रियर कैमरा है दोनों का ही बहुत अच्छा आपको देखने के लिए मिलता है। फ्रंट कैमरा की बात करोगे तो front camera 50 versus 16 megapixel, and ये 16 मेगापिक्सल 471 है सोनी का, बहुत पुराना है बट ऑप्टिमाइज किया है नथिंग ने, तो एच डी आर परफॉर्मेंस भी अच्छा है एंड अच्छा सेल्फी ले लेता है। बट मेरे को ना ये थोड़ा सा येलो स्किन टोन लेता है जो नथिंग वाला है, तो पर्सनली मुझे थोड़ा सा रेडिश पसंद है एंड वीवो वाला थोड़ा सा रेडिश स्किन टोन लेता है, बट डायरेक्ट सनलाइट में वो भी थोड़ा सा येलो ही दिख रहा था। बट अदर देन दैट बहुत ज्यादा हार्ड सनलाइट नहीं होगी ना तो ये थोड़ा सा रेडिश स्किन टोन दिखाता है, जो कि मेरे को पर्सनली पसंद है। एंड अगर डिटेलिंग की बात करोगे तो यहाँ पर बेटर डिटेलिंग आपको मिल जाती है। अगर आप देखोगे थोड़ा सा जूम इन करोगे, 50 मेगापिक्सल का सेंसर है तो ज्यादा डिटेलिंग मिल जाती है आपको। एंड जो फ्रंट कैमरा है इसका आई ऑटो फोकस कैमरा है, तो आई को बहुत बढ़िया तरीके से ट्रैक करता है। बट मैंने डायरेक्ट सनलाइट में जब लिया दोनों से सैंपल तो लाइट को अच्छा गैदर किया नथिंग ने, फेस में डिटेलिंग ज्यादा थी एंड इसने थोड़ा सा जो है पूरा डार्क बना दिया। तो किसी किसी सिनेरियोज पे जो है थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट है इसका फ्रंट कैमरा वीवो वाला, एंड डायरेक्ट सनलाइट पे मैंने देखा वो नथिंग जो है बेटर काम कर रहा था। मैंने कुछ अल्ट्रा वाइड शॉट्स लिए तो 50 मेगापिक्सल का जो है अल्ट्रा वाइड मिल जाता है नथिंग में, बट वो एज सच 8 मेगापिक्सल जैसा ही लेता है। तो दोनों का ही जो है सिमिलर कह सकते हो। जितना जूम इन करोगे तो आपको जो है डिटेलिंग वगैरह नहीं मिलेगी, बट जो दोनों ही जो है ठीक ठाक इमेजेस ले लेते हैं अल्ट्रा वाइड से। फ्रंट कैमरा वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करोगे तो आप फोर के थर्टी कर सकते हैं, जो यहाँ पर वीवो का V27 है उससे। एंड दोनों का सैंपल आप देख लो। एंड डायरेक्ट सनलाइट पे मैंने लेने की कोशिश की किसने जो है अच्छा जो है लाइट को कौन ज़्यादा अच्छा तरीके से मैनेज कर रहा था। तो मैंने देखा जो नथिंग वाला है ना वो ज़्यादा लाइट को अच्छी तरीके से मैनेज कर रहा था डायरेक्ट सनलाइट पे, जैसा कि इसने सेल्फी में भी किया था। But front camera video recording की बात करोगे तो स्टेबिलाईजेशन भी अच्छा वीवो में आपको मिल जाता है, नथिंग में भी थोड़ा बहुत मिल जाता है। But I think front camera video recording क्योंकि ये फोर के थर्टी कर सकता है तो I think Vivo वाला फ्रंट कैमरा तो डेफिनेटली बेटर है। पोर्ट्रेट मोड की अगर बात करेंगे ना तो यहाँ पर नथिंग का पोर्ट्रेट मोड मुझे पर्सनली बहुत पसंद है, क्योंकि ये बहुत बढ़िया पोर्ट्रेट्स लेता है, ग्रेजुअल ब्लर देखने के लिए मिलता है इसके पोर्ट्रेट इमेजेस में। तो नथिंग वाला पोर्ट्रेट इमेजेस के लिए बहुत बढ़िया है, बट थोड़ा सा स्टेप अहेड है अगर Vivo V27 की बात करोगे। प्रोफेशनल पोर्ट्रेट मोड के साथ ये आता है, टू एक्स पोर्ट्रेट मोड मिल जाता है। मेरे को जो है टू एक्स वाला जो जूम शॉट है पोर्ट्रेट में वो ज़्यादा पसंद है। एंड ये सच में अच्छा काम भी करता है, इसका एज डिटेक्शन भी बहुत अच्छा है। And two X portrait mode में जो सब्जेक्ट है ज़्यादा उभर के आता है एंड आपको एक अच्छा एज मिलता है पोर्ट्रेट में विद Vivo V27 या V27 Pro में भी फॉर that matter. तो यहाँ पर बहुत बढ़िया पोर्ट्रेट कैमरा आपको मिल जाता है वीवो में एंड आपको सच में पसंद आएगा। बट नथिंग वाला कहीं पे पीछे नहीं है, अगर आप जूम इन करके दोनों को कंपेयर करोगे तो I think अच्छा लगेगा आपको दोनों का ही शॉट। बट एक पिक करने की बात करोगे ना तो इस बार मैं Vivo V27 का जो पोर्ट्रेट मोड है वो मैं उसको पिक करना चाहूंगा। नाइट इमेजेस की बात करते हैं तो नाइट इमेजेस में तो भाई जो है जमीन आसमान का फर्क देखने के लिए मिला। तो मैंने एकदम जो है डार्क कंडीशन में कुछ इमेजेस क्लिक करे दोनों से and Vivo V27 hands down बहुत बेटर शॉट क्लिक किया। एंड मैंने एक्चुअल में पिक्सल से भी कंपेयर किया था, तो वहां पर भी मैं तो आपको आगे आने वाले वीडियोस में बताऊंगा। But compare to Nothing Vivo V27 ने ज्यादा बहुत ज्यादा तरीके से जो है किल कर दिया नथिंग को। एंड बहुत बढ़िया नाइट इमेजेस आप ले सकते हैं वीवो का V27 से। फाइव सेकंड होल्ड करना पड़ता है बट जो रिजल्ट्स निकल के आते हैं वो एकदम जो है किसी भी कैमरा को I think almost ये किल कर सकता है। तो वीवो का नाइट मोड बहुत ही ज्यादा एग्रेसिव देखने के लिए मिलता है। रियर कैमरा वीडियो सैंपल्स में दोनों ही अच्छा काम कर लेते हैं। वीवो का V27 ये जो है four K thirty F P S max कर सकता है एंड इसका वीडियो रिकॉर्डिंग का स्टेबिलाईजेशन भी अच्छा देखने के लिए मिल जाता है, specially ten eighty P thirty F P S में जहाँ पर E I S O I S दोनों का सपोर्ट आपको मिल जाता है। एंड फोर के में शायद ओनली आपको जो है ओ I S का मिलता है, ई I S का एंड ओ I S का दोनों का बैलेंस नहीं देखने के लिए मिलता है। तो अगर दोनों में से कैमरा में दोनों में चूज करने के लिए बोलोगे ना तो मैं दोनों में से जो है वीवो का इस बार चूज करना चाहूंगा, क्योंकि इसका फ्रंट कैमरा डिफरेंस क्रिएट करता है, जहां पर ये 50 मेगापिक्सल का आई ऑटो फोकस कैमरा के साथ आता है एंड वो कैमरा अच्छा है एंड वीडियो रिकॉर्डिंग में भी अच्छा है। तो I think camera में चूज करना चाहते हो आप, आप वीवो वाला चूज कर सकते हो। तो इतना था वीडियो में, पसंद आई है भाई लाइक कर लो, नहीं पसंद आई है दो बार डिसलाइक कर लेना, कमेंट कर सकते हो। मिलता हूँ नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक देखते रहिए।